अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से भी होंगे और मज़े में भी होंगे। तो जी स्टार्ट करते हैं आज का vlog, स्किप बिल्कुल मत करिएगा और एंड तक लाजमी देखिएगा। तो जी स्टार्ट करते हैं आज का vlog. सो यहाँ पे मैं गई थी रिफ़्रेशमेंट पे और ये है इस्लामाबाद सॉरी रावलपिंडी में है ये कमर्शियल मार्केट में, और यहाँ पे जो है बहुत मज़े के खाने मिलते हैं। सो एनीवेज़ यहाँ पे मैंने ऑर्डर किया था जिंगर शवारमा, जो कि बहुत मज़े का था। चिकन इसका काफ़ी जूसी और टेंडर था। इसके बाद जो फिर हम लोग सदर में चले गए। अच्छा, मुझे ज़ियान के लिए shoping करनी थी और पिंडी में जो है कमर्शियल मार्केट और सदर मार्केट, इन दोनों में ही बच्चों के बहुत सारे ब्रांड्स, लोकल हर तरह की वैरायटी जो है अवेलेबल होती है। सो मैं ज़्यादातर इसकी shoping यहीं से करती हूँ। एनीवेज़ यहाँ पर जो है मैं ऑरेंज जूस इंजॉय करी थी। सर्दी बहुत ज़्यादा थी, काफ़ी मज़े का जो है वो मौसम था और सर्दी में जो आइसक्रीम का या जूस का काफ़ी मज़ा आता है। सो एनीवेज़ जी आज मैं आप लोगों को सारी shoping भी दिखाऊंगी जो मैंने Muhammad zayyan की की थी। तो सबसे पहले मैं दिखाऊंगी आपको ये परफ्यूम, इसकी फ्रेगनेंस भी बहुत अच्छी थी और काफ़ी रीज़नेबल प्राइस पे ये मुझे जो है वो मिला है। तो ये मैंने Muhammad zayyan के लिए लिया था और इसकी फ्रेगनेंस भी काफ़ी अच्छी थी और ये देखने में भी काफ़ी मज़े का लग रहा था। तो ये मैंने Muhammad zayyan के लिए लिया था। उसके बाद इसके कपड़े लिए थे, कुछ कुछ पैंट्स ली थी मैंने, इसकी थोड़ी सी मैंने स्वेट शर्ट्स भी बाय की थी। और इसके काफ़ी, वैसे तो काफ़ी सारे ब्रांड्स हैं बच्चों के, लेकिन पेपर लैंड पे काफ़ी ज़बरदस्त किस्म की वैरायटी जो है वो अवेलेबल है। तो मैंने कुछ पेपर लैंड से ली थी और कुछ जो है मिनी माइनर्स और इस तरह से मिक्सअप करके काफ़ी सारी जो जहाँ से भी अच्छी लगी, क्योंकि सेल्स आजकल सब पे ऑलमोस्ट चल रही हैं, तो फिर काफ़ी मज़े की जो वैरायटी जो है ना आपको काफ़ी रीज़नेबल प्राइसेस में मिल जाती है। सो एनीवेज़ इसकी मैंने कैप ली थी और उसके बाद मैंने इसकी पैंट्स ली थी। तो हमें जो है जाना था काफ़ी ज़रा घूमने फिरने, तो उसके लिए भी मैंने सोचा कि Muhammad zayyan की जो है वो shoping कर ली जाए। तो ये देखें जी यहाँ पे Muhammad zayyan भी अपनी सारी shoping जो है वो इंजॉय कर रहा है। तो एनीवेज़ इसकी एक ये मैंने स्वेट शर्ट ली थी, ये मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी और ये मैंने पेपर लैंड से ली है। उसके बाद मैंने अपने लिए एक मिस्ट लिया है बड़ा मज़े का, जो कि मैंने लिया था ई सी एस से और काफ़ी मुझे मुनासिब प्राइस पे ये मिला है। और ओशन फ्लोरा और इसकी फ्रेगनेंस बहुत ही अच्छी है, तो आप भी इसको लाजमी बाय करें। इसकी फ्रेगनेंस भी बहुत अच्छी है, लाइट सी है, बहुत ज़्यादा जो है वो हैवी किस्म की नहीं है, सॉफ्ट सी लाइट सी इसकी फ्रेगनेंस है। उसके बाद ये मैंने Muhammad zayyan का फीडर लिया था। इस तरह के फीडर्स मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं ना, कलरफुल से कार्टून्स वाले, और मुझे अच्छे लगते हैं कि बच्चे जो हैं वो इस तरह के कार्टून्स वाले जो है वो फीडर लें। तो मैंने फिर ये Muhammad zayyan के लिए ले लिया था। इसके बाद जो है इसकी एक ये स्वेट शर्ट ली थी, एक तो इसके स्वेटर्स लिए थे, तो स्वेटर्स भी आपको दिखाती हूँ। एक ये लिया था मस्टर्ड सा और एक ब्लू में लिया था। सो एनीवेज़ ये थी Muhammad zayyan ki shoping और बाकी जो है वो मैं अपनी shoping आपको अपने नेक्स्ट vlog में दिखाऊंगी इंशाल्लाह। सो उसके बाद भी हम लोग घर आ गए थे। घर आने के बाद जो है फिर मैंने सोचा कि आज कुछ बनाया जाए, क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा थी बाहर। तो फिर मैंने मीठे अंडे बनाए थे, तो मैंने इसकी रेसिपी भी रिकॉर्ड कर ली कि आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ।
सो यहाँ पे मैंने तकरीबन आलमोस्ट छः ando ka halwa बनाया था, जिसमें जो है आधा किलो जो है वो दूध यूज़ होता है। तो बाकी जो मैं आपको रेसिपी साथ साथ दिखा देती हूँ कि ये मैंने किस तरह से बनाया था। बहुत ही सुपर हेल्दी किस्म की यह रेसिपी है। आप लोग इसको लाजमी विंटर्स में वीक में एक दफ़ा तो लाजमी बनाया करें। इनफैक्ट बच्चों को जो है आप लंच बॉक्स में बना के दें या ब्रेकफास्ट में दूध के साथ उनको ये बना के दें तो ये बहुत ज़बरदस्त है, बच्चों को जो है वो ठंड से भी रोकेगा। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन छः अंडे ले लिए थे, इनको हल्का सा आपने बीट कर लेना है। बीट करके आपने इनको साइड कर देना है। आधा किलो आप लोगों ने दूध लेना है। दूध को जो है आपने बॉयल करने के लिए रख देना है और जब तक दूध बॉयल होता है मैं आपको बाकी चीज़ें भी दिखा देती हूँ। सो यहाँ पे मैंने जो है सबसे पहले तो अंडे लिए हैं छः, उनको बीट किया। उसके बाद यहाँ पे मैंने चीनी ली है। यहाँ पे मैं कैस्टर शुगर यूज़ कर रही हूँ ऑलमोस्ट सिक्स टेबल स्पून। आप लोग सिंपल जो चीनी होती है घर में वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पर जो है मैंने मलाई ली थी, एक दूध की जो रेगुलर मलाई होती है वो मैंने उतार ली थी। तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद फूड कलर है, फूड कलर अच्छा लगता है इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ, ऑप्शनल है, आप लोग इसको स्किप कर सकते हैं। फाइव टू सिक्स टेबल स्पून यहाँ पर मैंने लिया था ड्राई मिल्क लिया था, इससे काफ़ी मज़े का टेस्ट आता है, तो ये आप लोग लाजमी डालें। उसके साथ मैं देसी घी में बना रही हूँ, आप लोग सिंपल घी में भी बना सकते हैं, लेकिन देसी घी में ज़्यादा बेस्ट रहती है। सो एनीवेज दूध को यहाँ पे जो है वो बॉयल आ गया है। अब इसमें हमने अंडे ऐड कर देने हैं। अंडे ऐड करने के बाद आपने इसको कॉन्टीन्यूसली स्टिर करते रहना है। एक मिनट के लिए भी आपने जो है वो स्पैचुला छोड़ना नहीं है, अदरवाइज़ ये बिल्कुल नीचे जो है वो लग जाएगा। सो आपने साथ साथ इसमें स्पैचुला चलाते रहना है और थोड़ा थोड़ा करके आपने मिक्सचर जो है वो ऐड करना है। फ्लेम आपने कोशिश करनी है बिल्कुल लो रखें, अगर हाई फ्लेम होगा तो फिर अंडा जो है वो नीचे जल जाता है। तो लो फ्लेम पे आपने इसको ऐड करना है, साथ में आपने इसको कॉन्टीन्यूसली स्टिर करते रहना है जब तक कि इसका दूध जो है वो सारा अच्छे से ड्राई नहीं हो जाता। जो अंडे पानी छोड़ते हैं वो भी हमने ड्राई करना है, दूध को भी हमने ड्राई करना है। सो बहुत ही मज़े की यह रेसिपी है, तो आपने इसको लाजमी ट्राई करना है। मैं कोशिश करती हूँ कि अपने vlog में लाजमी कोई छोटी सी रेसिपी भी लाजमी शेयर करूँ आप लोगों से, कोई अच्छी सी मज़े की हेल्दी जो है रेसिपीज़ होती हैं वो आप लोगों से रेगुलरली बेसिस पे शेयर किया करूँ। सो जो चैनल पे न्यू है वो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें, कमेंट सेक्शन में मुझे लाजमी बताया करें आपको मेरी वीडियोज़ vlogs जो है वो कैसे लगते हैं देखने में, और रिकमेंड भी किया करें कि किस टॉपिक पे जो है वो मुझे vlog बनाना चाहिए, आप लोग किस टॉपिक पे vlogs को देखना चाहते हैं। सो एनीवेज इसी पॉइंट पर जब आप देखेंगे कि जो है दूध वो तकरीबन ड्राई हो चुका है, अब सिर्फ पानी इसमें रह गया, तो अब आपने फ्लेम को हाई करना है और जब तक ये ड्राई नहीं हो जाता तब तक आप इसको इस तरह से कॉन्टीन्यूसली स्टिर करते रहे हाई फ्लेम पे, तो बहुत जल्दी से इसका ये जो पानी है वो ड्राई हो जाएगा। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं पानी सारा ड्राई हो चुका है और अंडे कितने ज़बरदस्त से जो है वो बन चुके हैं। तो अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने सारी चीनी इसमें ऐड कर देनी है। उसके बाद जो बाकी चीज़ें भी हम इसमें वन बाय वन ऐड करते जाएंगे। यहाँ पे मैं इसमें मलाई भी ऐड करूँगी। तो इस पॉइंट पे ये होगा कि अब चीनी भी अपना पानी जो है वो रिलीज़ करेगी और उसके साथ जो है वो मलाई भी पानी छोड़ दिया थोड़ा सा, तो उसको भी हमने ड्राई कर लेना है। साथ में इसमें मैंने सूखा दूध भी ऐड कर दिया। आप लोग इसमें ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं, जितना आप इसको चाहे वो हेल्दी कर सकते हैं। सो यहाँ पर मैं इसको अच्छे से अब मिक्सअप करूँगी। चीनी का पानी जो है वो हमने ड्राई कर लेना है।
ब्रेकफास्ट में आप लोग लाजमी इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और बच्चों को जो है वो लंच बॉक्स में भी दें, तो बहुत मज़े की रेसिपी है। सो अच्छे से इसका हमने पानी जो है वो ड्राई कर लेना। अगर इसका पानी ड्राई नहीं होगा तो ये रेसिपी जो है वो इतने मज़े की नहीं बनती है, मतलब उसका फिर टेस्ट इतना ज़्यादा अच्छा नहीं आता। तो इसलिए फिर इसका पानी आपने अच्छे से ड्राई करना है। घी ऐड करने से पहले इसको अच्छे से आपने खुश्क कर लेना है। तो आप लोग इस पॉइंट पे इसमें घी डालने के बाद आप लोग इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसमें घी ऐड कर दिया। घी ऐड करने के बाद आपने बहुत ज़्यादा भुनाई नहीं करनी है, तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए आपने इसको अच्छे से भून लेना है, तब तक जब तक इसका जो है घी रिलीज़ हो जाए और पानी जो है वो ड्राई हो जाए। सो जी फाइनल लुक इसकी मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त मज़े का जो है ये फाइनल सा लग रहा है। घी को घी मैंने थोड़ा सा ज़्यादा डाला था, आप थोड़ा कम भी कर सकते हैं। सो एनीवेज जी उम्मीद है आप लोगों को ये रेसिपी जो है आज की अच्छी लगी होगी और vlog भी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा और इसको लाजमी शेयर करें। दुआओं में याद रखें, अपना बहुत सा ख्याल रखें। मेरी तरफ से आप सबको अल्लाह हाफिज़।